Hello, welcome to Moodbites. और आज हम लेके आए हैं एक ख़ास रेसिपी जो उन सभी लोगों के लिए ख़ास है जिन्होंने कभी न कभी pratapgarh ki namkeen का स्वाद चखा है। तो pratapgarh ki special boondi की रेसिपी जानने से पहले हम इसके सबसे मेन ingredient के बारे में जानेंगे, वो है Jiravan. तो Jiravan बनाने के लिए हमें चाहिए होगा कश्मीरी लाल मिर्च, अमचूर पाउडर, सूखा धनिया, सौंफ, हल्दी पाउडर, जीरा, काला नमक, दालचीनी, शाही जीरा, लौंग, चक्री फूल, सूखा अदरक या सौंठ, बड़ी इलायची, तेजपान के पत्ते, जायफल और जावित्री। इन्हीं सभी ingredient को लिखी गई मात्रा में आप पीस लें तो आपका जीरा लूण तैयार हो जाएगा। अब जानते हैं boondi बनाने की विधि। उसके लिए हम लेंगे दो कप बेसन, लाल मिर्च, नमक और जीरा लूण, हल्दी पाउडर। सबसे पहले हम बैटर बनाएंगे, घोल boondi बनाने के लिए। दो कप बेसन, इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, नमक और हल्दी पाउडर। आप ये स्वादानुसार डाल सकते हैं। इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। सूखे बेसन में अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम पानी डालेंगे। पानी धीरे-धीरे डालेंगे जिससे कि घोल पतला ना हो जाए। अगर घोल ज़्यादा पतला हो जाएगा तो boondi गोल नहीं बनेगी और बहुत तेल पी लेगी, तो बहुत ऑयली सी boondi बन के बाहर आएगी। जैसी कंसिस्टेंसी घोल में दिखाई गई है, ध्यान रहे इसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा पतली ना होने पाए। घोल में अच्छे से बेसन को मिक्स कर लें, कहीं भी गांठें ना हो। अब हमें इसके लिए होगा तेल और कोई भी जालीदार बर्तन जो हमारे पास अवेलेबल हो। मेरे पास ये प्लेट है जिसमें छोटे-छोटे छेद हैं। तेल गरम होने के बाद मैं इस जालीदार प्लेट को बर्तन के ऊपर रखकर घोल इस पर फैला रही हूँ, जिससे नीचे तेल में boondi गिरती जाएगी। अगर आपके पास तेल से निकालने का स्ट्रेनर हो, उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। हम boondi को हमेशा धीमी आंच पे पकाएंगे जिससे एकदम कुरकुरी और क्रिस्पी बाहर आएगी। मेरा जो तेल में से निकालने की झारी है, स्ट्रेनर है, उसमें छेद थोड़े बड़े-बड़े हैं, आप देख सकते हैं, इसलिए मैंने वो प्लेट यूज़ की है। आप इस स्ट्रेनर को भी होल्ड कर सकते हैं तेल के ऊपर और इसमें चम्मच, छोटी चम्मच से बेसन के घोल को फैला दें, नीचे तेल में boondi गिरती जाएगी। जब हम boondi डालेंगे तो तेल तेज होना चाहिए, तेज गर्म होना चाहिए, लेकिन जब ये बनेगी तब हम इसे कम आंच पे पकाएंगे। अब मैंने सारी boondi बना दी है। देखें आप कितनी कुरकुरी बनी है, एकदम आवाज़ से आपको समझ आ जाएगी इसमें कि एकदम कुरकुरी boondi बन के बाहर आई है। इसमें हम लाल मिर्च, Jiravan और नमक अच्छे से मिला देंगे।
हींग पाउडर भी हम इसमें ऊपर से डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा हींग का स्वाद पसंद ना हो तो आप थोड़ी सी हींग डाल दें, लेकिन चूंकि ये Pratapgarh ki special boondi है, Pratapgarh के प्रसिद्ध हींग को इसमें डालना बहुत ज़रूरी है, तो मैं इसमें हींग डाल रही हूँ जिस तरीके से आपको दिखाया है, और अच्छी तरीके से मिक्स कर दें हींग पाउडर को। अभी boondi अच्छे से तैयार हो गई है। आप देखेंगे इसमें कहीं भी तेल हाथ में नहीं आ रहा है। तो लीजिए, Pratapgarh ki special boondi तैयार हो चुकी है। आप इसे आराम से 15 से 20 दिन स्टोर करके रख सकते हैं। इसका आनंद ज़रूर लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ये आपको कैसी लगी। Thank you for watching.
Click on the subscribe button to subscribe to Moodbites Bangalore and then click on the bell icon to get instant notification for all the videos.
तो आज का कॉन्टेस्ट क्वेश्चन है, कितने तरह की हींग मार्केट में अवेलेबल होती है? सॉलिड, ठोस पत्थर जैसी, लिक्विड या पाउडर या चारों तरह की? अपने आंसर्स आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। And thank you for watching.